Commercial bank और Central Bank में क्या अंतर है, इसके एक एक करके बातों को हम लोग डिस्कशन करें उससे पहले समझ लो, आपके इर्द गिर्द जितने भी बैंक्स हैं, जैसे कि State Bank of India, Punjab National Bank, Indian Bank, Canara Bank, ICICI, HDFC और भी बहुत सारे बैंक्स हैं, उज्जीवन, बंधन एंड सो ऑन। ये सारे बैंक्स जो है ना, ये सभी Commercial banks हैं। ये कौन से बैंक्स हैं? ये सभी Commercial banks हैं। इसका काम क्या है? आपके एग्जाम में डायरेक्टली भी एक क्वेश्चन आ सकता है कि Commercial Bank के फंक्शंस बताओ। इसी डिफरेंस से तुम Commercial Bank का भी फंक्शन बता दोगे और Central Bank का भी फंक्शन बता दोगे, है ना। दोनों क्या होता है ये समझ जाओगे। Commercial Bank अगर आपको अपना खाता खुलवाना है, सेविंग बैंक अकाउंट खुलवाना है, एक आम आदमी हो आप, आप अपने पैसे को सुरक्षित रखना चाहते हो और कुछ उस पर ब्याज कमाना चाहते हो, तो एक अकाउंट खुलवाओ Commercial Bank में और उसमें पैसा जमा करो, उसको सेविंग बैंक अकाउंट कहेंगे। आप अगर बिजनेसमैन हो तो करंट अकाउंट किस बैंक में जाके खुलवाओगे? Commercial Bank में। आपको लोन लेना है, हाउस लोन लेना है, कार लोन लेना है, बिजनेस लोन लेना है, ये सारे लोन्स कहां जाकर लोगे तुम? Commercial banks में ले जाओगे लेने के लिए। समझ आई बात? तो एक आम आदमी यानी बिजनेसमैन, पब्लिक का रिलेशन किससे होता है? Commercial Bank से होता है। ये सारे बैंक्स Commercial banks कहलाते हैं। लेकिन एक होता है Central Bank, जो देश में एक ही होता है और इसका काम आम आदमी से कनेक्शन इसका सीधा नहीं होता है। हर देश में एक Central Bank होता है जो कि एक होता है। हमारे देश के Central Bank का नाम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। किसी भी देश के Central Bank का काम, यानी हमारे देश के भी Central Bank का काम, जो इसका नाम हमारे देश के Central Bank का नाम आरबीआई है, इसको बार बार इतना फोकस मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि स्टूडेंट्स कंफ्यूज ना हो। मैं अपने बचपन में जब पहली बार इसको पढ़ा था तो ए, एक ही इसमें चैप्टर में था फंक्शन ऑफ Central Bank और आगे था function of Reserve Bank of India. मैं देखूं कि दोनों का फंक्शन सेम सेम लिखा हुआ है, हो भी क्यों ना, क्योंकि हमारा ये कंसेप्ट जब मैं इसको सीधे बुक देख रहा था तो ये क्लियर नहीं था, तो स्पष्टता के साथ लगा हुआ था कि आरबीआई ही Central Bank है तो मैं समझ जाता। इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं आरबीआई ही Central Bank है। अलग अलग देश के Central Bank का नाम अलग अलग हो सकता है। Central Bank का क्या काम है वो तो मैंने पहले Commercial Bank का काम बताया। Central Bank का काम है नोटों की छपाई करना। एक ही काम नहीं है, और भी काम है। जितने भी Commercial banks हैं उस पर नजर बना के रखना।
उस सरकार के भी बैंकर के तौर पे काम करना, सरकार के एजेंट के तौर पे काम करना, सरकार के फाइनेंशियल एडवाइजर के तौर पे काम करना, ये Central Bank का काम है। तो देखो, Central Bank वही काम करती है सरकार के लिए जो काम Commercial Bank करती है अपने कस्टमर्स के लिए, आम लोगों के लिए। समझ रहे हो? तो सरकार का मेन मेन काम क्या हो गया? नोटों की छपाई। इंडिया के सभी, मतलब हमारे देश की बात अगर करें तो किसी भी देश की भी बात कर सकते हो, उस देश के जितने भी Commercial Banks हैं उस पर नजर बना के रखना। एक और इंपॉर्टेंट काम है, inflation और डिफ्लेशन हो तो उसे कंट्रोल करना। हम लोग क्रेडिट कंट्रोल में जाकर इसको पढ़ेंगे। इसके बाद भी दो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रेडिट क्रिएशन और दूसरा credit control. Credit creation Commercial Bank करता है और क्रेडिट कंट्रोल Central Bank के द्वारा किया जाता है। तो Central Bank का काम समझ में आ गया? Central Bank का काम है निगरानी करना, नजर रखना, नोटों की छपाई करना, निगरानी नजर किस पे रखना? Commercial banks पे, inflation डिफ्लेशन को कंट्रोल करना, सरकार के बैंकर के तौर पे काम करना, सरकार के एजेंट के तौर पे काम करना, सरकार के एडवाइजर के तौर पे काम करना, ये काम है Central Bank का। क्या एक आम इंसान चाहे तो Central Bank में जाके खाता खुलवा सकता है? नहीं, वो ये काम सरकार के लिए करती है सिर्फ Central Bank, आम आदमी के लिए नहीं करती है। बात समझ में आ गई? अब आइए देखिए, management owned and managed management by the state, स्वामित्व और प्रबंधन राज्य द्वारा। Commercial Bank privately owned and managed. Profit motive, it main motive is public welfare and the management of the financial state में system in the country. खैर अभी मैं इसको थोड़ा सा एडिट कर देता हूं, रुकिए, नहीं तो कंफ्यूजन का विषय बन जाएगा। देखिए अब फिर से आप देखिएगा, कॉमर्शियल Central Bank और Commercial Bank का डिफरेंस जो यहाँ लिखा हुआ है वो एक कंफ्यूजन का विषय था, मैंने इसलिए हटा दिया। तो फ्रेश ढंग से देखिए क्या इसके फंक्शंस डिफरेंस क्या है। देखिए Central Bank का यानी Profit Motive को अगर बेस माने तो चेक करते हैं, its main motive is public welfare and the management of the financial system in the country. Central Bank का मेन मोटिव क्या है मालूम है? इसका मोटिव क्या है? इसका मोटिव है पब्लिक वेलफेयर करना और financial system, कंट्री का जो financial system है उसका मैनेजमेंट करना। किसका काम है? Central Bank का काम है। लेकिन Commercial Bank का काम पब्लिक मोटिव के साथ साथ क्या है? It means at securing maximum profit for the shareholders. इसका काम है ज्यादा से ज्यादा अपने शेयर होल्डर्स के लिए प्रॉफिट कमाना। Commercial Bank का काम क्या है? प्रॉफिट कमाना। लेकिन, लेकिन Central Bank का काम क्या है? पब्लिक वेलफेयर करना। दोनों में बहुत बड़ा फर्क हो गया ना। एक चाह रहा है समाज सेवा और दूसरा चाह रहा है ज्यादा से ज्यादा कमाई करना। तो Central Bank का काम पब्लिक वेलफेयर है मेन मोटिव, और Commercial Bank का मेन मोटिव क्या है? ज्यादा से ज्यादा ब्याज कमाना, प्रॉफिट कमाना और अपने शेयर होल्डर्स को ज्यादा से ज्यादा फायदा पहुंचाना। डन। मेन मोटिव उसका इस तरह से होता है। Public dealing, it regulates, supervises and controls the operation of commercial banks. No direct dealing with the public. मैंने आपको बताया इसका काम है Commercial Bank में नजर बना के रखना, पब्लिक से डायरेक्ट डीलिंग नहीं करना है इसका काम। ये पब्लिक से डायरेक्ट डील नहीं करता कौन? Central Bank. लेकिन यहां पे Commercial Bank का काम है it directly deals with the general public. ये जनरल पब्लिक को डायरेक्ट डील करती है। एक तो कौन सा बैंक? कौन सा बैंक? Commercial Bank. चलिए आइए नेक्स्ट पॉइंट बढ़ा जाए, नेक्स्ट पॉइंट आइए। Base subordination, it's subordinate to the state. It is a vital institution of the government and sup-, uh, pursue its policy. ये क्या है? ये government के लिए काम करती है। Commercial Bank, it acts banker to the general public. ये किसके, Central Bank किसके लिए बैंकर के तौर पे काम करती है? सरकार के, है ना। और ये Commercial Bank किसके बैंकर के तौर पे काम करती है? आम पब्लिक के। Next point, note issue, monopoly right over the note issue. Note, note issue करने का काम किसका है? Central Bank का है। It, it can not issue notes. क्या Commercial Bank भी अपने नोट इशू कर सकती है क्या? नेवर। बस यही सारी चीजें मैंने पहले ही आपको बता दिया। Foreign exchange, it is custodian of the country's foreign exchange और it can deal with foreign exchange on the permission of the Central Bank. देखो फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड काम समझ रहे हो, फॉरेन एक्सचेंज समझते हो, आपने सुना होगा कि डॉलर के मुकाबले रूपी का वैल्यू बढ़ गया, घट गया, है ना। ये सारी चीजें फॉरेन एक्सचेंज के बेसिस पे तय होती है। तो फॉरेन एक्सचेंज रेट की बात होती है, तो इसको कंट्रोल करना, मैंने और भी चीजें बताई, inflation Control करना, डिफ्लेशन Control करना, क्रेडिट Control करना, ये सारा काम किसका है? Central Bank का है, है ना। Commercial Bank को इससे मतलब नहीं है। अगर आप एक और अंतर लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो, Central Bank क्या करता है? क्रेडिट, Central Bank के द्वारा क्या किया जाता है? क्रेडिट Control किया जाता है। सातवां लिख सकते हो, क्रेडिट के बारे में हम लिख सकते हैं, ये इसके द्वारा ना क्रेडिट Control किया जाता है। क्या किया जाता है? क्रेडिट Control किया जाता है। Central Bank credit Control करती है, लेकिन Commercial Bank क्रेडिट क्रिएशन करती है।
अब सवाल यह है कि ये क्रेडिट Control और क्रेडिट क्रिएशन का क्या मतलब है, इसके लिए स्पेशली आपसे डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट लेक्चर में कि क्रेडिट क्रिएशन क्या होता है और क्रेडिट Control क्या होता है। फिर से याद रखिए, क्रेडिट क्रिएशन किसके द्वारा होता है? Commercial Bank के द्वारा होता है। लेकिन क्रेडिट Control किसके द्वारा होता है? Central Bank के द्वारा होता है। आज के लिए इतना काफी है। Best of luck.